फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं ज्योति स्वागत करती हूं आपका मेरे चैनल Jyoti's आइडिया में। और फ्रेंड, gender prediction की सीरीज़ में लगे हुए हैं, देखते लोग मुझे पता लग रहा है। और लोग फिर भी इतना सब कुछ आप लोगों को देने के बाद में इतने सारे क्वेश्चंस आपके मन में रह जाते हैं, इतने सारे क्वेश्चंस कि जिनका जवाब देना असंभव सा लग रहा है। आप किन-किन चीज़ों से देखते हैं gender prediction? देखिए, मैं पहले भी अपनी हर वीडियो में ये बोलती हूँ कि जो नाइन मंथ की जर्नी होती है फ्रेंड, वो बहुत बड़ी होती है। और इस जर्नी में कहीं ना कहीं हमारे मन में ये बात क्लिक करी जाती है कि हमको भाई क्या होगा, भाई अड़ोसी पड़ोसी, घर वाले, बाहर वाले, सभी लोग मिलके यही फाइंड आउट करना चाहते हैं कि भाई देखते हैं क्या होता है। आधे रिलेटिव्स को तो यही एक्साइटमेंट रहता है कि भाई क्या होगा, है ना। तो उन लोगों के लिए तो ये जस्ट फॉर, जैसे किसी की अगर फर्स्ट प्रेगनेंसी है तो उसके लिए तो वो अगर पता करना चाहती है तो ये फॉर ओनली उसके लिए सिर्फ एक फ़न है, है ना, कि कुछ भी हो जाए भाई फर्स्ट बेबी है तो। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि समय बदल रहा है। लोग चाहते हैं कि भाई एक बेटा हो जाए, सारे सभी के फैमिली मेम्बर यही डिमांड करते हैं कि भाई एक बेटा हो जाए पहले। हालांकि इसमें बुराई ये नहीं है कि बेटा और बेटी में फ़र्क करना चाहते हैं। देखिए, gender prediction मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि वह लोग नहीं करते हैं जिनको बेटा या बेटी में फ़र्क करना है। gender prediction आज के समय की ज़रूरत बन गई है, आप ये मान लीजिए। जिसको जैसी नीड है वो पता करना चाहता है और जिसको नीड नहीं है वो फ़न के लिए करना चाहता है, बस, है ना। और माँ को भाई अधिकार भी है जानने का कि क्या होगा, और गैस जब बिल्कुल करेक्ट बैठता है तो मतलब मज़ा आ जाता है। और आ, मैं एक और चीज़ क्लियर कर देना चाहती हूँ। देखिए, अधिकतर लोगों के साथ क्या हो रहा है कि यार मैंने उसमें देखा था तो उसके अकॉर्डिंग तो बॉय था और उसमें देखा तो उसके अकॉर्डिंग गर्ल था, ठीक है। तसल्ली करके एक बार एक मेथड को देखिए और उसका रिजल्ट नोट डाउन कर लीजिए। ओके फ्रेंड, बार बार जैसे Chinese calendar का ये मेरे साथ भी हुआ है, इसीलिए मैं इस चीज़ को समझ सकती हूँ कि आप एक बार रिज़ल्ट देखेंगे लेकिन अगेन अगर आप देखेंगे तो आपका रिज़ल्ट जो है बदला हुआ लग जाएगा। वो पता नहीं क्या होता है, वो चीज़ मुझे भी नहीं पता, मेरे साथ भी ऐसा ही होता था। लेकिन फर्स्ट टाइम का जो रिज़ल्ट आता है वो एक्यूरेट होता है। ओके फ्रेंड, अब आज के वीडियो की बात करते हैं कि भाई और कैसे आप gender prediction जो है फ्रेंड कर सकते हैं। तो मोस्टली मैं चीज़ें आपको बता चुकी हूँ। अब आज के वीडियो में हम यह चर्चा करना चाहते हैं कि क्या सचमुच ब्रेस्ट साइज जो होता है लेडी का, क्या उसको देख के जो है पता लगाया जा सकता है?
तो देखिए, मैं अपना भी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी, आप तसल्ली से बैठ जाइए। देखिए, आप लोगों का और हमारा कम्युनिकेशन हो रहा है तो हम थोड़ा आराम से ही बात करें, है ना, क्योंकि मैं हमेशा कहती हूँ कि चीज़ को समझना ज़्यादा ज़रूरी है। हम लोग आमने सामने नहीं हैं, लेकिन ये वीडियो एक मीडियम है हम लोगों को जोड़ने का। तो फ्रेंड यही है कि क्या पता लगा सकते हैं। अब देखिए, इस केस में मैंने अधिकतर लोगों से बात की, जिसमें से अधिकतर लेडीज़ का जवाब था कि हमने तो इतना गौर ही नहीं किया। ये था जवाब कि हमने तो इतना गौर ही नहीं किया, क्योंकि देखिए पुराने समय भी होता था कि गौर कौन करेगा, आपको तो पता है कि पहले मतलब पहनावा इतना मॉडर्न नहीं था और मतलब बाथरूम में कांच वाँच इतना कुछ नहीं होता था और इतना टाइम भी नहीं होता था लोगों के पास, ठीक है। लेकिन आज का समय बदल चुका है, है ना, लोगों को काफ़ी कुछ एनालाइज करने का मौका जो है वो मिल जाता है फ्रेंड। तो हाँ, मैं आपसे कह रही थी कि बहुत से लोगों का जवाब था फ्रेंड कि हमने गौर नहीं किया, ठीक है। और अधिकतर लोगों का जवाब था कि भाई मेरा जो है राइट राइट जो ब्रेस्ट है वो बिग था, किसी ने कहा लेफ़्ट बिग था। तो उस चीज़ को मैं क्लियर आपके सामने करना चाहती हूँ कि आज की जो थ्योरी है वो यह है, ये मिथ्स है, थ्योरी तो हम इसे नहीं मान सकते, लेकिन मोस्टली केसेस में होता है, ठीक है। मैं आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करना चाहती हूँ फ्रेंड, लेकिन आप खुद ट्राई कर लीजिए। अगर ये कहा जाता है कि दोनों ब्रेस्ट में से अगर किसी एक ब्रेस्ट में, मतलब एक अप है, एक लो है, या एक भारी है या एक हल्का है, ओके, अगर डिफरेंट है दोनों में, है ना, तो <clears throat> ये कहा जाता है कि आपको baby boy हो सकता है, ठीक है। अब इसी पे अलग-अलग लोगों ने वीडियोस जो है वो बना रखे हैं कि अगर आपका लेफ़्ट ब्रेस्ट हैवी होगा तो आपको जो है बेबी गर्ल होगी, राइट ब्रेस्ट हैवी होगा तो आपको baby boy होगा। तो अब मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ फ्रेंड कि मेरा लेफ़्ट ब्रेस्ट प्रेगनेंसी के स्टार्टिंग से ही, इवन मतलब कंसीव किया था उसके 15 डेज बाद से ही मुझे फ़र्क जो है लगने लगा। एक्चुअली मेरे बाथरूम में काफ़ी बड़े-बड़े मिरर लगे हुए हैं, तो वो चीज़ लगती थी और कपड़े अपन पहनते हैं तो पता चलता ही है वो चीज़। तो आप देखिए कि लेफ़्ट था। अब दूसरों की थ्योरी पे बिलीव करूँ तो मुझे लगता था कि नहीं यार बेबी गर्ल ही होगा, क्योंकि लेफ़्ट बता रहे हैं तो बेबी गर्ल होगी। तो आप इस चीज़ पे मत जाइए कि आपका कौन सा ब्रेस्ट हैवी है, आप लोग मेरी तरह परेशान ना हो, है ना, क्योंकि आ, मैंने भी ये चीज़ देखी थी कि यार ऐसा होता है क्या प्रेगनेंसी में, तो मुझे नया थ्योरी पता चला कि यार अगर आपका राइट ब्रेस्ट जो है बिग होगा तो आपको बेबी जो है बॉय होगा, और अगर लेफ़्ट ब्रेस्ट बड़ा होगा तो बेबी गर्ल होगी। जबकि आप इस थ्योरी को बिल्कुल मत मानिएगा, ये बिल्कुल जो है करेक्ट नहीं है फ्रेंड। करेक्ट मैं आपको बता रही हूँ कि अगर दोनों में डिफरेंस है, चाहे वो राइट लेफ़्ट से बड़ा है या लेफ़्ट राइट से बड़ा है, जो भी है राइट लेफ़्ट से बड़ा है, तो आप मान सकते हैं। मैं ये यकीन नहीं कहती कि सबके केसेस में, देखिए कहीं कहीं ऐसा भी होता है, मैंने अधिकतर लोगों के केसेस में ये भी पढ़ा कि वो बताते हैं कि भाई ये जो है ना किसी किसी के मतलब ये जन्म जाति होता है, किसी किसी के साथ ऐसा हो ही जाता है। जैसे कोई अब फर्स्ट प्रेगनेंसी हो चुकी है, सेकंड टाइम है, तो किसी किसी के ब्रेस्ट होते ही ऐसे हैं कि अप डाउन वाले, वो उनके करेक्ट जो है ब्रा पहनने के साइज़ से जो है वो गड़बड़ हो जाता है उनका मामला, ठीक है। तो उससे वो फाइंड आउट नहीं कर सकते और इतनी छोटी सी चीज़ है कि लोग देखते भी नहीं हैं, गौर भी नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप फाइंड आउट कर सकते हैं तो कर लीजिए कि भाई दोनों में डिफरेंस है और आप शायद कर ही लेंगे, सब होशियार हैं भाई, जब आए हैं यहाँ वीडियो देखने जेंडर प्रेडिक्शन में तो कर ही लेंगे। तो मैं आपसे एक चीज़ कह देना चाहती हूँ फ्रेंड, आपका रिज़ल्ट चाहे जो भी हो, ठीक है, आपका रिज़ल्ट चाहे जो भी हो, आप घबराइए मत। आप फाइनली जो होगा ना वो बहुत अच्छा होगा, यही मैं आपसे कहूँगी। क्योंकि आ, मैं अब मैंने शायद अपनी प्रेगनेंसी स्टोरी में भी शायद शेयर किया है आपके साथ, आपने अगर सुनी हो तो, कि मेरा जो फर्स्ट प्रेगनेंसी थी मुझे baby boy हुआ था। उस टाइम पे मैंने कुछ भी नोटिस नहीं किया था, क्योंकि फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है हमारे लिए सब कुछ नया होता है, मैं कुछ भी मतलब नहीं मैंने देखा करा था। तो मेरे फर्स्ट बेटे को स्टार्टिंग से ही अपना भाई चाहिए था और उसकी भाई की डिमांड के लिए ही इवन वो अब एट ईयर का है और मैंने जो है सेकंड प्रेगनेंसी का चांस लिया अपने फर्स्ट बेटे के लिए। तो आ, मुझे लगता था कि यार उसके लिए चांस ले रही हूँ तो वही उसको जो चाहिए वही होना चाहिए ना, है ना। वो तो बोलता था कि अगर मेरी सिस्टर होगी तो मुझे नहीं चाहिए सिस्टर, मुझे नहीं चाहिए, मुझे तो ब्रदर ही चाहिए, है ना। तो मैं भी इसीलिए इन सब चीज़ों को फाइंड आउट जो है करती रहती थी। हालांकि देखिए माँ के लिए तो दोनों बच्चे बराबर होते हैं, मेरे लिए तो बेटी होती वो भी मेरे ही होती, है ना। मुझे बेटियाँ बहुत शुरू से बहुत पसंद हैं और आप एक चीज़ जानते ही होंगे कि जिसको जो चीज़ नहीं मिलती है ना उसको वो चीज़ ही चाहिए होती है, है ना। तो मेरे <laughs> मतलब मैं इमोशनल हो जाती हूँ क्योंकि मुझे गर्ल्स जो है बहुत पसंद है। एक माँ का दर्द जो बेटी समझ सकती है वो बेटे नहीं समझ सकते। तो फ्रेंड मैं यही कहूँगी, मैं इन चीज़ों को लेकर बहुत कंफ्यूज होती थी। मतलब देखिए मेरा तो लेफ़्ट जो ब्रीज था वो भी हैवी था, है ना। और भी जो भी थ्योरीज आती थी, वो बेकिंग सोडा वाला मैंने आपको बताया, बेकिंग सोडा में कि मतलब बबल्स ही नहीं आए, है ना। तो मैं चाहती हूँ कि ऐसी चीज़ों को लेके, जिन चीज़ों को लेके मैं परेशान हुई फ्रेंड, आप मत होइएगा। मेरे सारे सिम्टम्स जो है ना बेबी गर्ल के होते थे, जो जो मतलब जो मिथ्स है ना वो जो मतलब बेबी गर्ल के लिए बताते थे ना वही मेरा होता था, है ना। लेकिन फिर भी मुझे baby boy हो तो जो करेक्ट कंडीशन थी वो मैं आपके सामने रखती हूँ फ्रेंड। और फिर भी मैं ये नहीं कहती थी कि हर व्यक्ति आप मेरे से अलग हैं, आपका एनवायरनमेंट अलग है, आपकी बॉडी अलग है, मेरे साथ क्या गुजर चुका है मैं जानती हूँ, आपके साथ क्या गुजर रहा है वो आप जानते हो, तो सेम नहीं हो सकते। लेकिन एक आइडिया ले लीजिए। मैं सिर्फ कहती हूँ कि ये गेम है, आप जिस दिन से gender prediction पे उतरे हैं, एक पर्ची बना लीजिएगा आप, पर्चा अपनी डायरी, अपने अलमारी में, अपने बेड के नीचे जहाँ भी रखिए, उसके साथ एक पेन रखिए। जो भी मेथड आप फाइंड आउट कर रहे हो उसके सामने आप लिख लीजिए कि भाई मुझे ये हुआ है, आपका कितनी बार क्या रिज़ल्ट आ रहा है वो देखिए। और जो है मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ रिज़ल्ट से अपसेट मत होइए, सबकी अपनी ज़रूरत है। और ऐसे लोग जो दूसरे की वीडियोस पे सिर्फ ये देखने आते हैं कि भाई ये क्या बता रहे, कैसे बता रहे हो, देखिए मतलब अपना कंटेंट लेके आइए यार, मेरे वीडियोस को कॉपी करके आपका कोई भला नहीं होने वाला है, ठीक है। ऐसे ऐसे भी लोग हैं जो दूसरे की वीडियो पे जाके वो तुरंत वीडियो बना भी देते हैं दूसरे के कंटेंट से। मेरा अपना खुद का एक्सपीरियंस है, मैं अपनी रिसर्च करती हूँ, मेरे अपने मेथड्स हैं। और चाहे रिज़ल्ट जो भी हो, ऐसा नहीं है कि मैंने जिसको बॉय बता दिया उसके बॉय ही हो गया। देखिए गर्ल भी हो सकती है फ्रेंड। मैं शुरू से इस बात के लिए आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगी कि आप मेरे जो है उसमें ना रहें, मेरे अपने अनुमान से बताती हूँ। एक मैंने पहले भी कहा है कि आपकी मदर इन लॉ हैं, आपकी मदर हैं, वो भी देख के यही कहती होंगी ना कि आपको ये होगा, तो आपको अगर नहीं हो तो क्या आप उनकी जान ले लोगे क्या? तो प्लीज़ मेरे से भी कोई मैश मत रखिए आप लोग। तो मैं सिर्फ एक अपने अनुमान से बताती हूँ, मैं कोई भगवान नहीं हूँ और ये सब ऊपर वाले के हाथ में कि उसको आपको क्या देना है, ठीक है फ्रेंड। तो इस चीज़ से अपसेट मत होइए, आपको जो भी हो जैसे भी हो, मुझे भला बुरा कहने भर से मुझे बताइएगा ज़रूर कि मैम आपने ये बताया, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जो जिन लोगों का अनुमान जो है वो मेरे को मतलब ट्राई करने के लिए मेरे से क्वेश्चन करते हैं और मैं उनका जवाब जो है दे देती हूँ, और फिर भी मैं कहती हूँ नहीं भाई इतना परसेंट चांस जो है गर्ल का है और उनके गर्ल हुई है। तो ऐसे कमेंट को देख के मुझे बहुत हैप्पीनेस जो है होती है। तो आप सब लोग मतलब बिलीव करिए, और जिसका मुझे डाउटफुल लगता है उसका मैं आंसर देती ही नहीं हूँ, क्योंकि यहाँ लोग आते हैं सिर्फ एक कमेंट सुनने के लिए। बॉय अगर आपने लिख दिया तब तो बहुत अच्छी बात है, गर्ल लिख दिया तो बहुत बुरा हो जाएगा, है ना। मैं समझ सकती हूँ सबकी स्थिति, लेकिन मैं वो चीज़ कहना नहीं चाहती। देखिए अगर सबको ही बेटा चाहिए तो बेटियाँ भी तो किसी को चाहिए ना, आप ये मान लीजिए कि इस दुनिया में बेटियों की भी ज़रूरत है। ओके फ्रेंड, तो अगर आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलना फ्रेंड, मेरे ट्रू फ्रेंड प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जो चैनल पर आए हैं वीडियो देख देख के लोग जा रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए तैयार नहीं है। मैं इतना बुरा मैटर लेके आती हूँ क्या यार आपके लिए, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यार, रेड बटन आता है नीचे, क्लिक कर दीजिएगा उसको, और नए नए अपडेट लेते रहिएगा और खुश रहिए, हैप्पी रहिए, टेंशन मत लीजिएगा, फन गेम खेलते रहिए। बाय बाय।